क्या आप इसे पहचानते हैं? प्रित्वी को हम अपना घर कहते हैं. लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि प्रित्वी असल में किन पदार्थों से बनी है? प्रित्वी की सतह उसके केंद्र से लगभग 6400 किलोमीटर की दूरी पर है. तो इस केंद्र और सतह के बीच में आखिर है क्या? प्रित्वी अलग-अलग पर्तों यानि लेयर्स में बटी हुई है. जैसे कि ये केक, हर लेयर की अपनी अलग प्रॉपरटीज हैं और ये अलग-अलग मेटिरियल से बनी होती हैं. कई वैज्यानिक मानते हैं कि जब प्रित्वी ठंडी होने लगी, तब भारी मेटिरियल्स उसके केंद्र में कठे हो गए और हलके मेटिरियल्स सतह पर आ गए. इसे समझने के लिए चलिए प्रित्वी के अंदर अपनी यात्रा शुरू करते हैं. Let's go! हमारी आत्रा प्रित्वी के उस भाग से शुरू करते हैं जहां हम रहते हैं. यह है आउटर लेयर जिसे क्रस्ट कहा जाता है. क्रस्ट सॉलेड होती है, नहीं तो हम प्रित्वी के अंदर धंज जाते. यह चाटान और कुछ लूज मेटिरियल्स से बनी है. अन्य पर्तों के तुल्ना में ये परत बहुत पतली है. क्रस्ट महसागरों से लगभग 5 मील और महद्वीपों से लगभग 25 मील नीचे तक फैली है. crust का temperature इसके अंदुरूनी भागों में बाहरी भागों से लगभग 1600 डिग्री फेरेनहाइट तक ज्यादा होता है चलिए खुदाई शुरू करते हैं अरे ये कौन सी जगहा है ये है पृत्वी की सबसे बड़ी लेयर mental mental 1800 मील गहरी है लेकिन इससे पहले कि हम mental के बारे में बात करें हम इसके दो विशेश हिस्सों के बारे में जानेंगे जो crust के साथ मिलकर unique mechanical properties दर्शाते हैं सबसे उपरी लेयर को लिथो स्फेर कहते हैं जो काफी rigid होती है और crust और outer mental से मिलकर बनी है ये लगभग साथ मिल गहरी होती है हम crust को प्रिथवी के shell के रूप में देख सकते हैं असल में हम प्रिथवी को एक उबले हुए अंडे से compare कर सकते हैं जिसमें लिथो स्फेर उसका shell होगा अंडे की shell को उसके radius से divide करने पर ये उसका लगभग 2% आता है दूसरी तरफ लिथो स्फेर की थिकनेस अपॉन प्रिथवी की radius भी लगभग 2% आती है तो जैसे shell 1 के लिए है वैसे ही लिथो स्फेर प्रिथवी के लिए है लिथो स्फेर एक semi liquid layer के उपर तेरती है जिसे एस्थिनो स्फेर कहते हैं जो लगभग 60 mil गहरी होती है एस्थिनो स्फेर को बनाने वाला material प्लास्टिक नुमा होता है इसकी वजह से solid लिथो स्फेर अपने से कमजोर एस्थिनो स्फेर के उपर move कर पाती है एस्थिनो स्फेर पैसे तो एक solid है लेकिन ये बहुत गर्म होती है और इसकी properties एक viscous silicon polymer जैसी होती है अब जब आप इन particular layers के बारे में जान चुके हैं तो चलिए वापस mental पर आते हैं हलांकि इसके नाम में उतना मज़ा नहीं है mental सुपर हीटेड रॉक से मिलकर बनी है इसका temperature सबसे उपर 1600 डिगरी Fahrenheit से नीचे करीब 7900 डिगरी Fahrenheit तक जाता है उपर और नीचे के बहुत ज्यादा temperature difference के कारण heat current सुत्पन होते हैं जो heat को गर्म inner mental से ठंडी outer mental तक ले जाती हैं जिसके कारण प्रिथवी के अंदर movements होते हैं ओके अब हम दूसरी main layer के बारे में जानने के लिए तयार है outer core outer core 1400 मील गहरी एक liquid layer है ये mostly iron से बनी है यहाँ temperature outer regions में 7900 डिगरी Fahrenheit से inner core में 11000 डिगरी Fahrenheit तक वेरी करता है outer core के बिना प्रिथवी पर जीवन बहुत अलग होता outer core में liquid metals के movement से ही प्रिथवी की magnetic field बनती है जो हमें compass का यूज करने में सक्षम बनाती है और यहाँ हम प्रिथवी के center में है inner core inner core 780 मील गहरी एक solid layer है ये solid iron और nickel की बनी होती है inner core का temperature 13000 डिगरी Fahrenheit तक हो सकता है जो सूरज की सतह से भी ज्यादा गर्म होता है कई वैज्यानिकों का मानना है कि ये दूसरी layers के अत्यधिक pressure के कारण solid state में रहती है हम अपनी आँखों का यूज करके तो प्रिथवी का अध्यन नहीं कर सकते लेकिन हम दूसरे senses का यूज कर सकते है प्रिथवी के अंदर की बनावट का ध्यन करने के लिए हम seismic waves यूज करते है जो भूकंप या बड़े पैमाने पर मानव निर्मित विसपोटों के कारण उत्पन energy waves होती है seismic waves की timing और strength हमें प्रिथवी के इंटिरियर की बनावट बताती है seismic waves रॉक की density बदलने पर gradually bend होती है और अपनी speed बदलती है प्रिथवी के अंदर देखने का एक दूसरा तरीका volcanic activity द्वारा बहुत गहराई से सतह पर लाए गए रॉक मिटिरियल के analysis पर आधारित है ये samples interior region की properties के बारे में कई हिंट दे सकते हैं